आज कि इस वीडियो में आपको बैदुत चेत्र बैदुत भर रेखा है तो बैदुत चेत्र की तीपता बताया जाएगा ठीक है कि बैदुत चेत्र क्या होता है प्रिवियस लेक्चर मेंने बैदूत आवेश क्या होता है बताया उसके बाद कूलाम का नियम बता चुके हैं ठीक है तो अब बैदूत छेत्र क्या होता है तो हमने बैदूत आवेश के बारे में में परीवियस वीडियो में बताई क्या चीजो होते स्पेंड तो बज्दु छ्छेटर जो म login साथ कभी के गुढ़ होता रहता है मतलब आवेशित मतलब चार्ज रहता है जब कोई पदार्थ यदि आवेशित है चार्ज है तो आपने अपने चारों तरफ एक छेत रुत्पन करता है जिसमें कोई सूच्म आवेशित करन सूच्म आवेशित करन बल का अन्भो करता है बल का अन्भो करेगा जो तो आभैसित कं होता है एक ऐसा छेत्र रूत्पन करता है जिसमें कोई अवेस लाने पर धन परिच्छण आभैस लाने पर वाद धन परिच्छर बेस उसके छेत्र दॉरा उसके द्वरा उत्पन किया गया छेत्र जो है उसमें बल कानभो करेगा हो किसका अनभो करेगा बल का जैसे कोई आबेस प्लस क्यू है ठीक है प्लस क्यू आबेस है तो इसके दौरा एक छेत उर्तपन किया जाएगा इसके दौरा एक चारो तरफ यह आबेस की गुड़ होता है कि इसके दौरा क्या होगा चारो तरफ एक छ लेकिन यह हम देखते हैं कोई आवेस हमने देखा कि कोई आवेस प्लस क्यों है वह आवेस ही ठीक है इसके चारों तरफ हम कोई आवेस लाते हैं तो आवेस या तो भी कर्सित होता है या अकर्सित होता है आवेस या तो यह पॉजटीब चाहिए उसे रिपल करेगा या उसे अट्रेक्ट करेगा ठीक है तो इस आवेस यह गुड क्या है यह आवेस जो है यह गुड क्या है जानेंगे इस आवेस के दोरह उत्पन किया गया गुड तो यह आवेस के दोरह उत्प कोई आबेश जो है बल कानभव करें वो क्या कहलाता है ठीक है तो डिफनेशन हम उसकी क्या कहेंगे समझ में आया ना जैसे कोई आबेश प्लस क्यूं है तो उसके चारों तरफ एक छेत रुत्पन होता है जिसमें कोई आवीशित करण आने पर एक बल कानभव करता बल किसी परकार से भी भल हो सकते हैं किसी परकारा है बन कानभव करता है ठीक है तो उसके दोरह वह जो छेत रुध्पन क्या गया है वा चेतर कहें लाता है भीदू का लाता है ठीक है वह कहें। कर लाएगा तो हम इसकी डिफनेशन लिख सकते हैं कि किसी बदूत आबेश के चारो ओरकावा छेत्र जिसमें कोई अन आबेश कर does कर आड़्व करता है बदूत छेत्र खहलाता है ठीक है हम ने का बताया कि किसी आबेश के चारों और या आबेश ऑर देशों का शमुदाय अबेस चारों रुटपन्न वा बाईदू छेत्र छो वा छेत्र रुतपन्ड करता है यह से जिसमें कोई कर रहतन के back गवाच चैत्र जिसमें कोई अबेस लाने पर वहां कर्षण प्रतिकर्षण वलकान भौ करें वह बैदुच्षेत्र कहलाता है बस इतना याद रखना है कि न ठीक है तो उसके बाद अब यह तुम्हारा वह बदूच्षेत्र अब इसके बदूच्षेत्र है प्लस क्यों आव है थे जो है व्तिफशेत्र की दिशा में गत करना शुरू कर देता है यह तो छलने के लिए जो चेत्र है उसकी दिशा में ह्छाने के लिए छelse सोतंत्र हो जाता है यह क्या होगा उसकी दिशा में चलने लेगी ऑबेश की दिशा निरंतर बदल रही हो तो ऑबेश की चलने की दिशा भी निरंतर बदल जाएगी ठीक है रत्हत अबेश स्वख्राकार मार्ग पर चलेगा बददуд च्थेत्र में किसी 703 25 को मार्गों बददद बल रेखाएं कहते हैं इस जो बदद एबच गुद्ध है आवेज दहुमने दौद अबेश रखा यह जब इस ज sunshine यावेश जब इस पकफ अपनाया गया यह जो मार्ग अपनाए गया इसी मारग हम क्या कहेंगे बढदू बल रेखाएं कहेंगे ऐलक्री क्लाइन फोर्स ठीच एलेक्ट्रीक इलेक्ट्रीक ठीच क्या कहेंगे एलेक्ट्रीक कि लाइन आफ फोर्स ठीक क्या करेंगे एलेक्रिक लाइन अफोर्स यह यह इस आप इसको उम्ह आपने पर जो बंढ आया रहोएं कि यहाद चलने पर जो बन रहाएं कहलें इस आप ररेश की कानड़ चलने पर जो बल अपनाया गया वही क्या कहलाएंगी बाइदूत बल रेखाएंगे डीफिनेशन लिखना हो तो लिख लिजी बाइदूत बल रेखा बजूत छेत्र में खीचा गया वह काल्पनिक पृष्ड रिःष्ट होता है बैद्दूद बल्रेखा बैद्दूद बल्रेखा बैद्दूद छेत्र में खीचा गया हुआ काल्पनिक प्रिष्ट होता है ठीक है काल्पनिक निश्कोंड प्रिष्ट नहीं काल्पनिक निश्कोंड वक्र होता है जिस पर एक सोतंत्र आवेश जिस पर एक सोतंत्र आवेश वह प्रिःधक्रित नहं करने जी開ता ऊस्पार प्रिठक्रित एकांक धन आवेश चलता यहीं तुम्हेरा क्या कहालाता है बैदूद बैदूद बल रेखा किशी वी बीन्द पर खीचि गई असपर सरेखा उस बिंद पर इस्तित धन आबेश पर लगने वाले बल की दिशा को प्रदर्शित करता है यह जानना जरूरी है बैदुत बल रेखा के किसी भी बिंदु पर खीची गई असपर्स रेखा बैदुत बल रेखा के किसी भी बिंदु पर ये तुम्हारे ये से बैदुत बल रेखा किसी बीन्द पर खीची गई अस पर रेखा कि उस्टित धनावेश की दिशा को प्रदजित करेगा जैसे यह तो इसकी बदुद बढ़ने वाले बलकी दिसा को पताएगा कि इधर की तरह ठीक है फिर हम देखने हैं यह दि हमारा चार्ज प्लस है ठीक है प्लस की वाबेस लेती हैं एक धन आपेस वाला गोले लेंगी उसके द्वारा उत्पन किया गया जो बढ़ा बदू छेत्र होगा उसमें बल रेखाएं खीची गई बाहर की तरफ यह है प्लस प्लस बदेखाएं धनावेश स्वतंत छोड़ देता है जब इसमें के और चार्ज लाएंगे इस फाबेश में तो अब होगा अनन्ट चला जाएगा अनन्ट रहे रिपल करेंगा उसको अनन्ट चला जाएगा इससे होता है कि जैसे हम बता रहें प्लस क्यों अब इसके दोरह इसमें कोई धान पर इच्छणवेश क्यों लाए गया अब यह जब इ यह प्रतिकर्शित कर रहा है इसके मतलब कि प्लस क्यों आभेस के द्वाइश रखेंगे प्लस क्यों आभेस रखेंगे यह क्या है अपनी तरफ यह जो इधर चलने लगता है कि तरफ यह लेता है तो यह इसके दौरा इधर चला आता है कि इस से प्लस की तरफ माइनस और रहां एक हो टी है हम समझते हैं उसके बाद यह इसका मतलब क्या हुआ वा कि इस इदर यह माइनस बशी निकलती है माइनस की तरफ वक्र बनाती हुई यह आती है प्लस से माइनस से निकलेंगी और प्लस की और वक्र बनाती हुई यह आ रहे हैं वैदुद बार रहां ठीक है प्लस से निकली और माइनस पर आई यह किसे प्लस से माइनस की और फिगर के मादम समझा देंगे माइनस प्लस से बार रहा इधर से प्लस से माझने स्क्रेवर बार रेका है कि सब from our बात आती है उदा सीन बिंदू क्या होता है उदा सीन बिंदू की तो यह तुम्हारा पॉजिटीफ चार्ज है यह निगेटिफ चार्ज है तो इसके यह यह बता प्लस आवेस इसको भी ले लेते हैं पहले वाला दूसरों को तोभी प्लस ले लते हैं तो इसके भरादू पहला रिखाए है क्या होगी कि तरफ होगी इसके पा इसके ढोला पाहर की तरफ अताइं यह बीच में क्या हूए यह बतां आ एक आ tradबर यह दिए के ठीक है इनके बीच में कोई आवेश रख देंगे लाकर ऐसा अबेश ठीक है दो बराबर विपरीत आवेश से उत्पन्र जो बैदु छेत्र की बर्रेखाएं समांब्ढ पर जाती है यह एक इभर रहे हैं ना ब्रहत से चलाकर रिषण समा पर समापत हो जातीं कि लेकिन जब हम दो बराबर ंवे शेस और अवा शेडनी और वांध्रर सब्सक्राइब है और इन दोन्हों आवेसों के मिलाने मालेका मध्सीयन पर एक आवेश दुसरे आवेश के अवर स्हेत्र ठीक आप प्रक्रामी क्रक्चेयलक है सुन हो जाएगा इस कुंद को हो क्या कहेंगे जैसे इसके दोरह यह दोनों का प्रडाम से तो तो सामान प्रकार के आवेस है बराबर दोनों पॉस्टिविज इसके द्लफ से किया गया पर उतना हीुका इसके द्लफ से तो हिए तरह यहां पर किया गया नेट वजोंर यह यहां पर किया होगा सब्सक्राम प्लस जरो प्लस प्लस फाइव एकतर का है बेक्टर फाई दोनों को जोड़ों के तो आपका सुन हो जाएगा ठीक है तो यह जो पॉइंट मिलता इसे उदासीन बिंदु कहते हैं ठीक है दूसरी कंडिशन होती है यह दि दोनों धनावेस ठीक है आपस में बराबर नहों तो उदासीन बिंद मत में नहीं होगा ठीक है इस पर 5-5 कूलाम का वेस तो दोनों क्या है दोनों तो पॉसिट्फिव हैं बट् पॉजटिव हैं लेकिन यह देखना है में कि इनका जो परड़ाम है कम ज्यादा है इनका अधिक है इसका कम है जो हमारे न्यूट्रल अधिक होगा उत शुन बंद मध्विंद ने प्राप्त होगा कहीं इस आभेस के नज़्दी प्राप्त होगा यह एक संबंध होता इसे याद रखेंगा कि मून अपान आरे स्कॉर्र जब यह दिमद्विंद न प्राप्त हो ठीक है अगला टॉपिक कि आपका आता है बैदु बल रेखाओं के गुड़ फीचर ओफ एलेक्ट्रिक लाइन्स और फोर्स ठीक है फीचर आफ एलेक्ट्रिक लाइन्स आफ फोर्स बैदुद बर रेखाओं के गुड़ कि जितना यहीं से बताया बैदूद बर्ण रिखाओं के गुड़ को रहा है लिखना हो तो लिख लीजी ठीक है पहला लिख लीजिए यह ए Towden we also görd les내 समापत होती है आपने क्या देखाई यह रेखाई क्या है धन आबेश चे चल करई आबेश पर समापत हो रहे हैं इसका पहला हम लिख सकते हैं क्या पहली प्रपर्टी कह लिख सकते हैं यह कैसे रेखाई रहे धन ений अमूं maximal में इस समाप्त कोझम है समाप्त है टेन थीया यह रिराव पर समाप्त हुई दूसरी प्रॉपर्पर्टी क्या है दूसे पासट ने क्या देखा बल रसी है कि किसी है उस पर हमने जो असपर से रेखा की चाओ क्या बताएगा बैदू उस आभेस पर लगने वाली बल की दिशा को बताता है यह लिख लेना दूसर की प्रॉपर्टी पर क्या बताएगा बल की दिशा को बताएगा तिसर का हम बता रहें आपको कोई भी कोई भी ठीक है लिख ल क्यों नहीं काटेगे क्योंकि उस दसा में कटान बिन्दन्धो पर्डो असफर रखा केची गई अगर दो बाधुत बड़ रेखा है मानों जैस से बाध़ का है एक बदड़ रेखा है एक यह मनलिक हमने चांदी दीत कि बाहना मना ये दोनों काट रही है माल लेंगे थोड़ी देर के कि लिए दोनों काट है तो जब बनला बद्धू छेतर की दिश्द को बताता बन लगने वाले बन की दिश्द यानि की बद्धू छेत्र ुडिश्द नहीं हो शकती एक बेगती की दवारा लगाए गया या किसी एक रदा लगा गया जो आपका बल ओगा उसकी में जाए एक ही होली क्योंकि कोई लेगते अगर किसी चीज को खीच रहा है मानों तो एक है तरफ तो कि गईगोट है तो ओ blueberry-sead चेंगा एक तरफ भी खीचेगा थिकर थीज़ीं स् señorव नहीं करेच फकॉलई क्योंकि यह दॉट सेटेस की ने यह रेखाई खीचिँ हूई लचक दार डोरी की तरह लंबाई से शुरकने का प्रतिन करती हैं इसी करण इसी कणिसies में अकरशन होता है इसी कारण क्या अपता है विशीयर अकर्शन होता है उसक्यो बादली प्रॉपर्टी यह रिखाई अपनी लंबाई के लंब avatar दिसा में यह रेखा हैं जो अपनी लंबाई के लंबाई के लंबाई यानि यह क्या करेंगी यह दूसरे को क्या करेंगी प्रतिकर्शन करेंगी यही रीजन है कि दो सामान प्रकार के आदे शो में प्रतिकर्शन होता है ठीकर दो सामान प्रकार के आदे सो में प्रतिकर्शन होता है यही रीजन है please color student आप इतना समझ गये होंगे कि बैद्दुत आप आज ने आप क्या क्या पढ़ है आप बद्दु छेत्र पढ़े बद्दु बर रेक हम क्या होती है बद्दु छेत्र कशा से समझे हैं याद करने की कोई हो सकता नहीं आप समझेट श्यक्राटा जैसे वने और समझने कछ क्या कांसेट है काशत है तो एक बर वार करते हैं यह आपकी बळुत छैटर क्या होता कोई पिए जो इस की गुड़ होता उसके एंदर छेत है अस पर कोई एक ऐस आएगा पोजिक्टिट्व यसो क्या करेंगा उस पर उस पर एक ब्रकहने लगेगा तो जो शेथ Such पन के उसे दूझ करते हैं उदा उसके बाद पॉजिटिउटीफ दरगा बाहर की तरह वर रिषरक्त की तरफ अंदर की तरह ठीक है उदा Best ऑृजटीफ चार्ग फिटन lowering प्रकार के होगा झीरों होगा वेक्टर के माद्धार ठीक है अब दोनों धनावेस बराबन्न हो उदासन बिंद मत में नहीं होता बराबन्न यानि कि बढ़ा हो एक छोटा ओ एक पॉजिटीब चार्ज ये निगर यह आपका प्वॉजटीव यह माली जी यह वह पॉजिटीव बड़ा वाला है यह पांच काय दो काया माली जी ति ante निट्रल पॉंट मलें है प्राप्ति इसके दोरह यह दूरों इसके दूरी आठी़ यह दूरी यह यह रवन हो तुक्त के बद्धूर रहे ऊद्धूर रहे और इड़ावेश पर हम्हें हैं निकर रहे हैं धनावेश से और पर लाता इठ आकर समाब्त हो रहे यह आपको बैदू छेत की घुपर लगने वांगे और बल होताएंगे ठीक है कि फोर्स और चार्जर पार्टिकल डू टू एलेक्ट्रिक फिल्ड यह सब बताया जाएगा बैदु छेत्र की बीमा निकालना बताएंगा बैदु छेत्र का मात्रक बताएंगा तो ऐसी वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब चैनल के वेटियो को सब्सक्राइब करते हैं आप ऐसे अरे और जाएंड़ी बेरे माइन का रीच्टाइब आप शेयाता हुआ थानी परा टूटर में सब्सक्राइब कर देखने माइन जालाना अधा युनिदा छिविसाय है। झाल झाल